दोस्तों, आज मैं आपको वीडियो स्टार्ट करने के पहले बताने वाला हूँ एक कहानी। क्या बताने वाला हूँ? एक कहानी। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि मेरा जहाज़ कितने पैसे कमाता है। मगर ये समझने के लिए एक इजी तरीका ये है कि मैं उससे पहले आपको एक कहानी सुनाऊं। कहानी है तीन दोस्तों की, वो खास दोस्त हैं। एक का नाम है सुनील, एक का नाम है तरुण और एक का नाम है करण। अभी स्पेशलिटी सुनील की क्या है कि इसके पास बहुत पैसा है, लेकिन ये निकम्मा है, इसको काम नहीं करना कुछ भी। और ये बनता है जहाज़ का ओनर और ले डालता है, खरीद लेता है एक जहाज़। इसका जो दोस्त तरुण है, उसके कॉन्टैक्ट्स बड़े अच्छे हैं, उसका कॉन्टैक्ट बहुत अच्छा है, उसका कन्विंसिंग का तरीका बहुत अच्छा है, वो टेबल पे बिज़नेस लेके आ सकता है, वो किसी को भी मना सकता है या कन्विंस कर सकता है उसके साथ बिज़नेस करने के लिए। और हमारा तीसरा बंदा है करण, ये है बहुत ही मेहनती आदमी, इसके पास स्किल्स है और ये हार्ड वर्किंग है और ये आउटसोर्स करना बहुत अच्छे से जानता है। तो ये बनेगा अपना Management company. तरुण बनेंगे अपने स्पॉट चार्टर, जो कि ship को लेते हैं time charter पे और वॉयज में स्पॉट चार्टर पे फिक्स करते हैं। एनीवे anyway, अभी आप लोगों को ये सब टर्म समझ में नहीं आ रहा होगा, तो इसको सिंपल करने के लिए कहानी ऐसी लेते हैं कि मान लीजिए कि सुनील ने खरीदी एक टैक्सी और वो लेके जाता है तरुण के पास और बोलता है, यार मैंने ये टैक्सी खरीदी है, लेकिन इसका भाड़ा वाड़ा लेना और इसकी मेंटेनेंस करना और ये सब झंझट में मुझे नहीं पड़ना है, अगर मेरे को फिक्स्ड इनकम आती रहे तो ठीक है। तो तरुण बोलता है कि ठीक है भाई, तू टैक्सी मुझे दे दे, मैं चलाता हूँ, लेकिन मुझे टैक्सी चाहिए ड्राइवर के साथ, मेंटेनेंस वगैरह तू कर, पेट्रोल मैं डाल लूँगा और मैं चला लूँगा ये टैक्सी तेरी। और अब तरुण का काम है कि ढूंढे भाड़ा, ढूंढे भाड़ा लाए। अब भाई ये सुनील सोचता है कि यार तरुण ने तो सिर्फ भाड़ा लाएगा, वो कमाएगा, मुझे फिक्स्ड इनकम देगा, पेट्रोल वेट्रोल गाड़ी में भराएगा, लेकिन अब वो मेंटेनेंस का काम नहीं कर रहा, इंश्योरेंस का काम नहीं कर रहा, वो सब मुझे करना पड़ेगा यार, और ड्राइवर मैं कहाँ से लाऊंगा। तो वो ढूंढता है करण को। वो करण को बोलता है कि यार देख, दो हज़ार रुपये मेरी रोज की कमाई है मेरी टैक्सी से, इसमें से तू ले ले चार सौ रुपये और मेरे को दे दे एक ड्राइवर, और जो भी गाड़ी में मेंटेनेंस लगता है, खर्चा पानी लगता है या इंश्योरेंस लगता है या पेपर वर्क लगता है, वो सारी चीज़ें तू देख ले, ताकि मैं घर में बैठा रहूँ बड़े आराम से और मेरे को फिक्स्ड इनकम दो हज़ार आती रहे, चार सौ मैं तेरे को दूंगा, सोलह सौ रुपये मेरे रोज के फिक्स रहेंगे। तरुण का भाई काम है, उसके कॉन्टैक्ट अच्छे हैं, वो भाड़ा कहीं से भी निकालता है, नेगोशिएट करता है, कभी ज़्यादा कमाता है कभी कम कमाता है, बट फिक्स इनकम ओनर जो कि सुनील है उसको देता रहता है। अब इसको भाड़ा मिलता है यहाँ से दिल्ली का। अब दिल्ली तो जा रहा है, लेकिन दिल्ली से रिटर्न में उसको भाड़ा मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो ये प्राइस जो नेगोशिएट करता है, जिसको भी अपने भाड़े पे टैक्सी देता है या जिसे भी जो भी पैसेंजर को लेके जाता है, उसको बोलता है कि यार रिटर्न में तो मुझे खाली आना पड़ेगा, तो आप मुझे भाड़ा पूरा दे दो, राउंड ट्रिप का दे दो आप मुझे, मुंबई दिल्ली, दिल्ली मुंबई, राउंड ट्रिप का भाड़ा तो मिल गया। लेकिन अब तरुण इतना स्मार्ट है कि दिल्ली में भी कोई ना कोई पैसेंजर को ढूंढ लेगा और अपना एक्स्ट्रा फायदा करेगा। तो बेसिकली दोस्तों जहाज भी इसी तरीके से चलता है।
दोस्तों, ये समझने के लिए कि जहाज कितने पैसे कमाता है, पहले हमें ये समझना जरूरी है कि एक जहाज कितना cargo load कर सकता है, क्योंकि cargo loaded is directly proportional to freight earned. ज़्यादा cargo मतलब कि ज़्यादा भाड़ा या ज़्यादा फ्रेट, और नॉर्मली ये freight पर मेट्रिक टन cargo के ऊपर नेगोशिएट होता है। दोस्तों, डिस्प्लेसमेंट एक ऐसा टर्म है जो कि ship का वजन, ship का वजन डिसाइड करता है। बेसिकली ये वो चीज़ है कि कितना वजन पानी एक जहाज जब फ्रीली फ्लोट कर रहा होता है पानी के अंदर, तो वो कितने वजन के पानी को डिस्प्लेस कर देता है, वो जहाज का डिस्प्लेसमेंट होता है, मतलब कि उसका पूरा वजन। लाइट डिस्प्लेसमेंट या फिर लाइट ship वो चीज़ है जो कि हमारे खाली जहाज का वजन होता है। जहाज बना हुआ है मेटल का, लोहे का, इसमें लगा हुआ है एकोमोडेशन, इसमें लगे हुए हैं सुपर स्ट्रक्चर्स, इसमें लगी हुई है डेक में काफ़ी सारी फिटिंग्स, वेंट्स, लाइंस, पंप और भी बहुत सारी चीज़ें। तो अगर एक खाली जहाज का जो वजन होता है उसको कहते हैं लाइट ship. अब मेरे जहाज का आप लेंगे तो डिस्प्लेसमेंट इसका चला जाता है 55, समटाइम्स 58,000 मैट्रिक टन, और मेरे जहाज का लाइट ship है अबाउट 11,000 मैट्रिक टन। एक और टर्म जिसको आप ध्यान में रख लीजिए उसको कहते हैं डेड वेट। अब ये डेड वेट वो चीज़ है कि डिस्प्लेसमेंट जो मैंने आपको बताया जहाज का पूरा वजन, उसमें से आप खाली, खाली जहाज के वजन को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, मतलब कि डिस्प्लेसमेंट माइनस लाइट ship, तो आपको मिल जाएगा dead weight. Displacement minus light ship, तो आपको मिल जाएगा डेड वेट। डेड वेट मतलब कि cargo carrying capacity. मगर ये जो डेड वेट है ये सीधा का सीधा इतना cargo जहाज नहीं ले पाता, क्योंकि इसमें होते हैं डिडक्टिबल्स, क्योंकि जहाज में और भी नोन वेट्स होते हैं, जैसे कि बंकर हो गया, फ्रेश वाटर हो गया, बैलेस्ट हो गया, और एक जहाज का कांस्टेंट होता है जो वजन हम मेजर नहीं कर सकते, टैंक्स वगैरह में मड हो सकते हैं और ऐसी चीज़ों को कांस्टेंट बोलते हैं। तो आपको ये सारी चीज़ों को डेड वेट से माइनस करना है और उसके बाद आपको मिलेगा cargo carrying capacity. तो मेरे जहाज का अगर आप ये सब चीज़ें माइनस कर दें तो अराउंड रफली ले लीजिए चालीस हज़ार मैट्रिक टन। जो रियल जहाज का अर्निंग्स वगैरह का कैलकुलेशन होता है उसमें हम बंकर का कॉस्ट माइनस करते हैं, क्योंकि जब जहाज चलता है तो वो फ्यूल कंज्यूम करता है और ये एक बड़ा खर्चा है जहाज को चलाने में। किसी भी जहाज को चलाने में दो बड़े खर्चे आते हैं, एक होता है क्रू की सैलरी और दूसरा होता है अपना बंकर कॉस्ट। तो कैलकुलेशन को सिंपल करने के लिए हम लोग अलग-अलग फ्यूल नहीं लेंगे, लाइक हैवी फ्यूल ऑयल और डीजल ऑयल अलग-अलग नहीं लेंगे, इनको कंबाइन कर देंगे और एक इजी कैलकुलेशन के लिए एक प्राइस फिक्स कर लेंगे। अब इसको मैं आपको थोड़ा सा और एक एग्जाम्पल के तौर पे एक स्टोवेज प्लान आपको दिखाता हूँ, जिसमें कि टैंक वाइज cargo, और आपको आइडिया होगा कि जहाज कैसे डिसाइड करता है कि वो कितना cargo load कर सकता है। हमारे चौदह टैंक है, जिसमें से कि वन टू सिक्स बारह टैंक में हमने cargo load किया हुआ है। ये cargo की डेंसिटी है, ये अलेज है बेसिकली कितने लेवल तक cargo load किया हुआ है, क्या टेम्परेचर पे cargo load किया हुआ है, ये मैट्रिक टन अलग अलग टैंक में कितना है, और ये इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड वॉल्यूम, ग्रॉस स्टैंडर्ड वॉल्यूम मतलब कि cargo का वजन एट स्टैंडर्ड 15 डिग्री, और ये हमारे टैंक्स का दिखा रहा है कि कितना भरा हुआ है। तो काम की बात यह है कि टोटल cargo चालीस हज़ार हमने ले लिया, कि हमारे जहाज का ड्राफ्ट ये आ गया, प्रॉब्ली उस पोर्ट में इतना ही ड्राफ्ट अलाउड होगा। हमारे पास चालीस हज़ार cargo के साथ है, बंकर्स है, कांस्टेंट है, स्लॉप्स है, टेक्निकल फ्रेश वाटर है, फ्रेश वाटर है और बैलेस्ट भी है। ऑफ कोर्स लोडेड पैसेज है, बट मिनिमम बैलेस्ट तो होता ही है, सब टैंक में मिला के ढाई सौ तीन सौ बनता है cargo. और ये सारी चीज़ें, ये जो डिडक्टिबल है, ये सबको मिला दिया जाए तो ये बन जाता है डेड वेट। और जैसा कि मैंने वीडियो में आपको बताया, अगर डेड वेट और लाइट ship को आप मिला दे तो बन जाएगा डिस्प्लेसमेंट, या फिर डिस्प्लेसमेंट से आप लाइट ship को निकाल देंगे तो आपको मिल जाएगा जहाज का dead weight at that particular draft. तो दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको एक कहानी सुनाई थी, अब वो टैक्सी को जाने दो, अब इसको जहाज पर लेते हैं। मैं हूं सुनील, मैं हूं जहाज का ओनर, मगर मैं नहीं चाहता कि जहाज को फिक्स करूं, तो मैं दे देता हूं अपना जहाज time charter में तरुण को दे देता हूं अपना जहाज कि भाई एक साल के लिए तू मेरा जहाज रख ले, हमारे बीच में अग्रीमेंट हो जाएगा और मुझे डेली की फिक्स्ड इनकम देते रहे और उसके बाद ship से तेरी जो भी कमाई होती है तू करते रहे। लेकिन तरुण बोलता है कि यार भाड़ा तो मैं ले आऊंगा, लेकिन मुझे ड्राइवर भी चाहिए, मुझे जहाज का मेंटेनेंस मेंटेनेंस इंश्योरेंस और पेपर वर्क ये सारी चीज़ों में नहीं पड़ना है। तो सुनील सोचता है कि यार ठीक है, मैं करण को हायर कर लेता हूँ। करण है एक Management company जो कि जहाज का देगी technical management, crewing, store, spare, maintenance and surveys, ये सारे कॉस्ट वो देखेगा और उसके लिए ओनर उसको एक फिक्स्ड पैसे पे करता रहेगा। अब भाई जहाज मिल गया तरुण को ड्राइवर के साथ, ड्राइवर और Management, Management company ने दे दिया उसको हमारे जैसे ड्राइवर, हमारे जैसे नहीं, मैं तो ओनर हूँ इस केस में, मगर एक्चुअली तो मैं सेलर हूँ। तो एक Management company ने दे दिया भाई ओनर को, ये लीजिए आप और हमें फिक्स देते रहिए अपना जो भी हमारा कट है। अब तरुण के पास जहाज आ गया, अब तरुण को सिर्फ जहाज को फिक्स करना है, उसके लिए cargo ढूंढना है और बंकर सप्लाई करना है और बंकर के कॉस्ट को झेलना है और उससे जो भी इनकम आती है वो उसका फायदा होता है। उसमें से वो फिक्स्ड इनकम जो डेली का time charter का डेली रेट है उसको रोज का रोज ओनर को पे करना है और ओनर को रोज का रोज फिक्स्ड चार्जेस है वो एक Management company को पे करना है।
Fantastic.
सो, तरुण ने ये जहाज मुझसे ले लिया न्यूयॉर्क में, अब उसे cargo मिल रहा है रॉटरडैम का और उसे जानना है कि भाई ये पर्टिकुलर cargo मुझे न्यूयॉर्क से रॉटरडैम लेके जाने के लिए कितना फ्रेट होना चाहिए। तो हमारी एक इंस्टीट्यूशन है maritime में, बहुत ही बड़ी इंस्टीट्यूशन है, उसको कहते हैं बिमको। बिमको ने बनाया हुआ है वर्ल्ड स्केल, और वर्ल्ड स्केल 100 मतलब जो प्राइस मेंशन्ड है उतना ही प्राइस पर मेट्रिक टन अगर आप लेंगे तो उसको कहते हैं वर्ल्ड स्केल 100, जो कि एक एफ्रामैक्स साइज के ship के लिए बना हुआ है। लेकिन मेरा ship एफ्रामैक्स 75,000 deadweight होता है, मेरा है अबाउट 50,000 deadweight, तो फर्क पड़ेगा। तो मेरा ship जब मैं फिक्स करूंगा तो वर्ल्ड स्केल 160 पे जाएगा, मतलब वर्ल्ड स्केल 100 का जो प्राइस फिक्स होगा उसका, उससे भी 160% एक्स्ट्रा प्राइस पे मेरा ship जाएगा। लेकिन अगर मेरा जहाज एफ्रामैक्स से बड़ा है तो वो वर्ल्ड स्केल 100 से कम में जाएगा, प्रॉब्ली वर्ल्ड स्केल 80% प्राइस में जाएगा। बेसिकली वर्ल्ड स्केल 100 का जो भी प्राइस दिया है उससे 80 परसेंट कम में जाएगा। और अगर जहाज़ छोटा है तो वो वर्ल्ड स्केल 100 के प्राइस से ज़्यादा पे जाएगा। और ये जो प्राइस बिमको ने वर्ल्ड स्केल में दिया हुआ है, थियोरेटिकली राउंड ट्रिप होता है। अगर मैं न्यूयॉर्क में हूँ और रोटरडैम जा रहा हूँ तो न्यूयॉर्क से रोटरडैम, रोटरडैम से न्यूयॉर्क, बेसिकली ये जो चार्जेस दिए हुए आपको ship को वापस उसी जगह प्लेस करने के लिए होते हैं। सो, जैसा कि मैंने आपको कहानी में बताया, सुनील है यहाँ पे ओनर और तरुण है जो जहाज को लेते हैं time charter पे और उसके बाद उसको स्पॉट में वॉयज charter पे फिक्स करके एक्स्ट्रा कमाई करते हैं। और इन ओनर को कुछ भी नहीं करना, इन्हें सिर्फ जहाज खरीदा है तो इन्होंने करण को दिया है कि भाई तू संभाल इसका technical management, crewing, maintenance, survey, stores, insurance. इसमें से सबसे बड़ा खर्चा होता है क्रू की सैलरी। अब मेरे जहाज में सारे क्रू मेंबर्स की आप सैलरी कंबाइन कर दे तो बनेगी about ninety five thousand US dollar per month, जो कि दिन का बन जाएगा तीन हजार दो सौ डॉलर। क्रू की ट्रेनिंग का खर्चा होता है, क्रू सर्टिफिकेशन होता है, क्रू चेंज एक बड़ा खर्चा होता है, जहाज के सर्वेज होते हैं जो कि ईयरली होते हैं, ढाई साल में होते हैं और रिन्यूअल पाँच साल में होते हैं। जहाज की इंस्पेक्शंस करवानी पड़ती है, वेटिंग मतलब कि जो किनारे से लोग आते हैं और वो चेक करते हैं कि आपका जहाज कैसा है, cargo के लोड करने लायक है, सेफ है कि नहीं है। जनरल मेंटेनेंस होता है जहाज का, जिसमें कि हम पेंटिंग, चिपिंग, जहाज लोहे का होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ग्रीसिंग करनी होती है मूविंग पार्ट्स की, एंड मशीनरी मेंटेनेंस जो कि एक काफ़ी अच्छा खासा कॉस्ट होता है। हमारे जनरेटर्स होते हैं, मेन इंजन्स होते हैं, बॉयलर्स होते हैं, वो सारी चीज़ों का मेंटेनेंस। और ये जहाज़ में जो 21 लोग हैं ये खाते ही रहते हैं, बहुत खाते हैं ये, क्योंकि जहाज़ में बहुत काम करते हैं तो उसका खर्चा होता है प्रोविजन का। फिर ये लोग पीपी यूज़ करते हैं और भी बहुत सारे डेक में स्टोर्स यूज़ करते हैं, सिमिलरली इंजन स्टोर्स होते हैं। तो ये सारी चीज़ों की देख रेख करता है करण, जो कि है Management company. ये जो कॉस्ट यहाँ पे आप देख रहे हैं ये सब में हम लास्ट में देखेंगे। अब देखें तरुण को फ्यूल का कॉस्ट डेली कितना आता है। हमने कहा था सिंपल करने के लिए हम कंबाइंड कर देंगे, तो बंकर कॉस्ट हम अज्यूम कर रहे हैं साढ़े चार सौ डॉलर पर मेट्रिक टन, और रोज का मेरे जहाज खा लेता है बीस मैट्रिक टन फ्यूल जब वो सेलिंग पे होता है। तो फ्यूल का कॉस्ट एक दिन का तरुण को उठाना पड़ेगा, वो हो जाएगा साढ़े चार सौ डॉलर इंटू ट्वेंटी, जो कि हो जाएंगे नाइन थाउजेंड डॉलर्स। तो तरुण चलाने वाले इस जहाज को वॉयज charter पे बिमको की गाइडलाइंस फ्रेट रेट के बारे में मैंने आपको बताया। New York Rotterdam New York world scale hundred का रेट होगा thirty US dollar metric ton, जो कि राउंड ट्रिप के ऊपर बेस्ड है। क्योंकि ये जहाज 75,000 deadweight या एफ्रामैक्स टैंकर से छोटा है तो इसका वर्ल्ड स्केल रेट 100 से ऊपर जाएगा, अबाउट 160। तो 30 into one point six, forty eight U S dollar पर मैट्रिक टन। चालीस हज़ार मैट्रिक टन cargo हम लोड करेंगे तो फ्रेट अर्निंग्स होगी जो कि होगी उन्नीस लाख बीस हज़ार डॉलर्स। फ्रेट के अलावा ship डेमरेज में भी कमाएगा। एक फिक्स टाइम दिया जाता है charter की तरफ से शिपर को ship को लोड करने के लिए और डिस्चार्ज करने के लिए। जब वो उस फिक्स टाइम को एक्सीड करता है तो एक डेमरेज पेमेंट होती है डीले के लिए, जो कि आती है about twenty thousand per day. तो समझ लीजिए कि तीन दिन का 72 आवर्स उन्होंने एक्सीड कर दिया और चार से पाँच दिन का डेमरेज कमा लिया गया, तो ship की अर्निंग होगी टोटल अबाउट 20 लाख डॉलर या twenty hundred thousand U S D, two million dollars. Two million dollars तो ये जहाज़ कमाएगा, मगर ये वॉयज करने के लिए New York to Rotterdam and round trip Rotterdam to New York thirteen days की सेलिंग होगी आपकी लोडेड में। जाने के लिए न्यूयॉर्क टू रॉटरडैम और वापस आने के लिए भी बैलेंस में समझ लीजिए अबाउट ट्वेल्व डेज़। चार दिन का पोर्ट स्टे जो कि तीन दिन का अलाउड होता है, हमने रफली इजी कैलकुलेशन के लिए चार डे ले लिया है और चार दिन का डेमरेज डिले, तो थर्टी थ्री डेज़ लगेंगे इस वॉयज को कंप्लीट करने के लिए। तो तरुण को बहुत मज़ा आ रहा होगा फ्रेट कमाने में और डेमरेज कमाने में और इतने सारे पैसे कमाने में, मगर वॉयज में खर्चा भी करना पड़ेगा तरुण को ही। और मेन खर्चा जैसा कि बताया गया बंकर कॉस्ट है। सो बंकर कॉस्ट आप जोड़ लीजिए, 25 दिन का सेलिंग के टाइम पे बंकर ज़्यादा कंज्यूम होता है पर डे 20 टन्स और पोर्ट में आपका कम कंज्यूम होता है। तो टोटल कंजम्पशन आप समझ लीजिए कि 450 fifty into twenty into twenty five days और पोर्ट के भी एक्सपेंसेस आपको पे करने पड़ेंगे two hundred fifty thousand dollar, basically दो लाख पचास हज़ार डॉलर का बंकर जल जाएगा वॉयज में। इसके अलावा पोर्ट में भी खर्चे होंगे, टग का, पायलट का, पोर्ट चार्जेस, बर्थ चार्जेस, तो दोनों पोर्ट का मिला लीजिए चालीस हज़ार और चालीस हज़ार अंदाज से, तो ये हो जाएगा अस्सी हज़ार। इस केस में कोई कैनल ट्रांजिट नहीं हो रहा है, अगर कैनल ट्रांजिट होता तो उसका भी एक लाख डॉलर, अबाउट एक डेढ़ लाख डॉलर जोड़ना पड़ता। अब यहाँ पे पूरे वॉयज का हम हिसाब किताब लगाएंगे तो इन्होंने इन्होंने कमाए, तरुण ने कमाए 20 लाख डॉलर फ्रेट में। फ्रेट बोले तो अपना फ्रेट और डेमरेज जो डीले वगैरह वो सब मिला के, और अगर आप खुद फिक्स नहीं करते और आप ब्रोकर्स की हेल्प लेते हैं तो उन्हें आपको कमीशन पे करना पड़ता है, जो कि होता है अबाउट 2.5 परसेंट, वो कट जाएगा। पोर्ट ड्यूज ऊपर मैं बता चुका हूँ, बंकर कॉस्ट मैं ऊपर बता चुका हूँ, उसके बाद इनका नेट रेवेन्यू होगा इतना। अगर इसको हम इस 33 डेज 33 डेज की जो मैंने आपको टोटल टाइम इलैप्स्ड बताई वॉयज की। अब एक दूसरा खतरनाक टर्म है time charter equivalent.
Really?
तो ये क्या चीज़ है कि पूरे वॉयज के जो रेवेन्यू हुए उसमें से आप खर्चों को निकाल दीजिए और उसके बाद इस फिगर को आप डिवाइड कर दीजिए टोटल राउंड ट्रिप वॉयज से। टोटल जो भी रेवेन्यू किया है और खर्चा अपना बंकर, पोर्ट ड्यूज, कैनल अगर है वो सब निकाल दीजिए और डिवाइड कर दीजिए राउंड ट्रिप वॉयज से, मतलब कि न्यूयॉर्क, रॉटरडैम, न्यूयॉर्क जितने भी दिन लगते हैं पोर्ट स्टे, और जो फिगर आएगा उसे बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे, time charter equivalent. Time charter equivalent उसको डिवाइड करेंगे तो ये सारा हिसाब किताब पर डे का बनेगा यहाँ पे, और time charter equivalent निकलेगा 49,000 डॉलर्स। तरुण के दिन की कमाई हो जाएगी अबाउट 49,000, जिसमें से कि पच्चीस हज़ार डॉलर इसे सुनील को देना ही है पर डे का उसका time charter पे जो उन्होंने उनका ship लिया हुआ है, और कमाई होगी, नेट profit उनका हो जाएगा चौबीस हज़ार डॉलर एक दिन का। न्यूयॉर्क में cargo load करने के बाद, रोटरडैम में डिस्चार्ज करने के बाद हो सकता है कि ये खाली न्यूयॉर्क ना आए और रोटरडैम में ही एक दूसरा cargo ले ले और उससे अपनी कमाई और बढ़ा ले। तो ये सारे ऑप्शन इनके पास है।
सो, बोलने का मतलब है कि ये जो profit हमने कैलकुलेट किया है, हो सकता है उनका profit तरुण का एक्चुअली में इससे ज़्यादा भी हो जाए। सुनील का profit और करण का profit pretty much same है, क्योंकि इनके सारे अर्निंग्स और खर्चे सब प्रिटी मच सेम ही हैं। पच्चीस हज़ार डॉलर इन्हें मिलेगा रोज, जिसमें से कि दस हज़ार डॉलर इन्हें देना पड़ेगा करण को Management company को चलाने के लिए। तो एज अ ओनर सुनील का profit पर डे का पंद्रह हज़ार डॉलर फिक्स है। और करण के खर्चे मैं बता चुका हूँ, उन्हें ship को चलाने के लिए D R C daily running cost लगाना पड़ता है, जो कि आएगा अबाउट छः हज़ार डॉलर। तो इनका बचेगा profit about four thousand dollar per day from ship. देखिए भाई, ship पे cargo कैरी करना कितना सस्ता है। आप सोचिए, एक मैट्रिक टन cargo आप एक टैंकर जहाज पे लोड कर पा रहे हैं सिर्फ अबाउट फोर्टी एट डॉलर्स में। फोर्टी एट डॉलर्स क्या होते हैं? चार पाँच हज़ार रुपये। चार पाँच हज़ार रुपये में तो यार अगर आप अपनी गर्लफ्रेंड को इंटरनेशनल उसके लिए कोई गिफ्ट भेज रहे हैं तो उसमें भी आपके इससे ज़्यादा खर्चे हो जाएंगे। और लेकिन आप जहाज़ पे भेज रहे हैं तो आप फोर्टी एट डॉलर में एक मैट्रिक टन cargo न्यूयॉर्क से रॉटरडैम भेज सकते हैं। तो इससे पता चलता है कि shipping सबसे चीपेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट क्यों है और कैसे है। तो एक बार फिर देखते हैं, तो सुनील जो कि ओनर हैं, इन्होंने अपना जहाज़ दिया तरुण को चलाने के लिए, क्योंकि इन्हें कोई हेडेक नहीं चाहिए, भाड़ा वाड़ा कुछ नहीं ढूंढना, इन्हें cargo नहीं ढूंढना, और सुनील को उसका मेंटेनेंस भी नहीं करना, ना ड्राइवर ढूंढना ना कुछ। तो उन्होंने वो Management company करण को दे दिया चलाने के लिए। तो यहाँ पे तरुण जहाज से कमाई कर रहे हैं, वो कमाई वो पर डे की फिक्स पच्चीस हज़ार डॉलर सुनील को दे रहे हैं। उस पच्चीस हज़ार डॉलर में से वो दस हज़ार डॉलर पर डे करण को दे रहा है Management company को, जिसमें से कि छः हज़ार डॉलर या सात हज़ार डॉलर वो डेली रनिंग कॉस्ट है, ship का हर दिन का खर्चा है, जिसमें से मेन खर्चा क्रूइंग का कॉस्ट का आता है, जो कि होती है क्रू सैलरी। बाकी की ये सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो इनका profit हो जाएगा अबाउट चार से पाँच हज़ार डॉलर पर डे का। अब ये तो दोस्तों मैंने आपको एक ship का हाल बताया, तो एक ship का profit देख के आपको लगेगा कि यार ओनर सुनील क्या कमा रहा है, कुछ भी नहीं, और करण Management company क्या कमा रही है, असली कमाई तो सिर्फ तरुण की हो रही है, असली कमाई तो सिर्फ तरुण की हो रही है। बट ऐसा नहीं होता, क्योंकि ओनर के पास एक ship नहीं होता, उसके पास बहुत सारे ship होते हैं, और सारे ship की कमाई आप जोड़ लीजिए तो एक बहुत ही बड़ा अमाउंट बन जाता है। और सिमिलरली करण कोई एक ship मैनेज नहीं कर रहा होगा, वो मैनेज कर रहा होगा काफ़ी सारे ship, और सारे ship का अगर कॉस्ट जोड़ लिया जाए तो profit बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब आपको लगेगा यार सबको तरुण बनना चाहिए और वेसल को वॉयज पे फिक्स करना चाहिए और ज़्यादा फायदा कमाना चाहिए, मगर ऐसा नहीं है। अगर मार्केट अच्छा है, कॉन्टैक्ट्स अच्छे हैं, आपको cargo मिल रहे हैं तो डेफिनेटली तरुण का फ़ायदा है। लेकिन अगर मार्केट ख़राब है तो आप सोचिए अगर तरुण को cargo मिले या ना मिले, मगर उसको ओनर को रोज़ की कमाई उसको देनी पड़ेगी और मैनेजर्स की भी कमाई चलती रहेगी, क्योंकि जहाज़ में cargo हो या ना हो उसका मेंटेनेंस, उसका क्रूइंग कॉस्ट और सारी चीज़ें चलती रहती है। एक अच्छे मार्केट में, बुरे मार्केट में और अवेलेबिलिटी cargo की और उनके प्राइजेस, बंकर प्राइजेस, ऐसे ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है और बहुत इन डेप्थ टॉपिक है। मैंने तो सिर्फ सरफेस पे सिर्फ थोड़े थोड़े स्क्रैच भी नहीं मारे हैं, समझिए।
Are you really
आपको सिंपल तरीके से एक जनरल बताया है, रियल कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है और वो इस वीडियो के स्कोप के बाहर है। रिकॉर्ड हो रहा है ना? ठीक है, रिकॉर्ड हो रहा है। हम्म, एक्सप्लेन स्टोवेज प्लान हियर। अब तरुण मार्केट में निकला है और उसका ship है, उसे फिक्स करना है, आ, फिक्स करना है। एक मिनट, कहाँ से? उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को कुछ आइडिया लगा होगा कि ship कैसे कमाता है और कितना कमाता है। अगर आइडिया लगा तो लाइक का बटन जरूर दबाना, चैनल पे सब्सक्राइब करना। स्टे फिट, जय हिंद। I will see you on the next one.